मेरे चैनल शर्वन साज ओफिसियल को लाल बटन दवा कर सब्सक्राइब करें और धंटी को दवाना न भूलें थाकि मेरा हर विडियो आप तक आसानी से पहुंचें जो भी है उनका यधिकार शोशित को दिलवा के रहूंगा अमबेड करकी सुन प्रतिक ज्यान एनों में भर आये नीड भीमराओ को देखते रह गई उसी समय तज़दी हो शरीर भीमराओ को देखते रह गई रमाबाई के सोख में डूबे अमबेड करकर रहे विचार केस मुडा कर साधू हो जाऊं या शोशित को करूं आगाज केस मुडा कर साधू हो जाऊं तिन रत शोशित प्यूट को घर घर जाकर भीमराओ दियो जगाए लाखों लोग इकठा होते जग जग तब सभा लगाई लाखों लोग इकठा होते पंदर आगस संसाइता लिसको भारत देश हुआ आजाद दो टुकडे में देश बट गया हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो टुकडे में देश बट गया संप्रदा इक दंगा भड़का चारो तरप हुआ हाहाकार हिंदु मुसलिम एक दूजे का कर रहे थे नरसंगार हिंदु मुसलिम एक दूजे का गांधी जी के इस फैसले पर जन जन में तब गुसा आए नाथुराम गोड से ने एक दिन गांधी जी पर गोली चलाए नाथुराम गोड से ने एक दिन देख के खून खराबा नेहरू एक आएक गए घबराए अब मैं कैसे देश चलाओं नेहरू जी तब गए अखुलाए अब मैं कैसे देश चलाओं अम्बेड कर से बोले नेहरू समय मुसीबत का है आए मंत्री मंडल में आजाओ कानुन मंत्री दियो बनाए मंत्री मंडल में आजाओ प्रश्न उठाई अब संग्विधान का संग्विधान अब कौन बनाए चिंतन मनन जेहो बन लागे इस गुत्ती को कौन सुल जाई चिंतन मनन जेहो बन लागे पठेल जी तब नेहरू जी को मन की दीन ही पात बताए भीम राओ अंबेड कर जैसा मुझको तो कोई नजर ना आए भीम राओ अंबेड कर जैसा संग्विधान निर्मात समीती का अध्यक्ष तब दियो बनाए रात दीन मिहनत कर बाबा संग्विधान को रचता जाए रात दीन मिहनत कर बाबा ग्यारह माह अठारा दिन और दो वर्ष जब दियो लगाए संग्विधान संपुर्ण हुआ तब संग्विधान संपुर्ण हुआ ये बात जान निहरु हर्ष आए कहे भीमराव तेरे जैसा भारत माता हीरा पाई कहे भीमराव तेरे जैसा नारी और दलित के हक में संग्विधान में जगी है आस हिंदू कोडविल लाए सदन में तभी नहीं हो पाया पास हिंदू कोडविल लाए सदन में आहत हो अमबेड कर बोले यहां नहीं मेरा दरकार नहरु जी अब मुझे छोड़ दो तुम ही चलाओ ये सरकार नहरु जी अब मुझे छोड़ दो भीमराओ अमबेड कर बोले सुनिये नहरु कान लगाए मुझे नहीं सरकार में रहना इस्तीफा तब दियो धराए मुझे नहीं सरकार में रहना दीमराओ अधिकार दिलाने शोशित प्युणित दलित को जगाए भोजनना सोने की चिंता अपना सब कुछ दियो लगाए भोजनना सोने की चिंता धीरे धीरे मधु मेह बाबा साहब को लिया जकर भरती कराया अस्पताल में जब शरीर हो गया जर जर भरती कराया अस्पताल में डॉक्टर लक्षमी कबीर ने बाबा का शुरू किया उपच्यार बाबा के लिए नर्स भी बन गई बन गई वो पहरेदार बाबा के लिए नर्स भो बन गई बाबा की सेवा करती थी जाग जाग के पूरी रात पता चला लक्षमी कबीर को भीम्राव से प्राभावित हो कर रखती सामने दिल की बात आगे जीवन कैसे कटेगा मैं दूंगी जीवन भर साथ आगे जीवन कैसे कटेगा स्वस्त हुए तब कुछ मित्रों ने कहा भीम को कीजे विचार शाधी कीजे देर न कीजे कब तक रहेंगे यूला चार शाधी कीजे देर न कीजे चाही सहारा यब जीवन में बाबा मन में किये विचार रिष्टे को मन्जूर ही दे कर शाधी करन को हुए तैयार रिष्टे को मन्जूर ही दे कर अब आगे की कहूं कहानी सुनिये सजन कान लगाए जातिवाद न पीछा छोड़ा फिर से मचली जाल में आये जातिवाद न पीछा छोड़ा हिंदू हुआ मैं पैदा ये तो मेरे बस की नहीं थी बात हिंदू रह कर नहीं मरूंगा ये तो है मेरे ही हाथ हिंदू रह कर नहीं मरूंगा चोदह यक्टु बरसन छपन शहर नागपूर बाबा आय हिन्दु धर्म को त्याग के बाबा बाओध धर्म को लियो अपना आय हिन्दु धर्म को त्याग के बाबा श्रेष्ट धर्म है बाउध धर्म ही जन जन को दे गए संदेश धर्म प्रचार करन के खातिर अंबेड कर गए देश विदेश धर्म प्रचार करन के खातिर निट जाएगा घनाय अंधेरा शोशित के घर होगा भोर लेकिन गर मैं जिन्दा रह गया बाउध बनाऊं पाँच करोड लेकिन गर मैं जिन्दा रह गया बाबा की आवाजत धीमी और नैन में अश्रुआ देख के रत्तू पूछन लागे कैसा दुख है दियो बताई देख के रत्तू पूछन लागे मेरे मरने पर तू रत्तू पूरा कर मेरा अर्मान मेरा कारवां रुकने न पाए इसको बढ़ाना तेरा काम मेरा कारवां रुकने न पाए ओवर डोज पड़ा शूगर का बाबा कर न सके अनुमान तड़प तड़प कर तब बाबा ने पेज दिये तब अपन प्राण तड़प तड़प कर तब बाबा ने सयन कक्ष क्यों बंद यभी तक अरधांगी ने किया विचार सयन कक्ष जब खोल के देखी बाबा साहब स्वर्ग सिधार सयन कक्ष जब खोल के देखी बाबा के जो चाहने वाले देश विदेश से भारत आये आईसा महा पुरुष न हुआ है ना ही कभी भविश में आये आईसा महा पुरुष न हुआ है संविधान जो तूने रचा है मानवता पर है उपकार नारी को समान दिलाया दिलाया दलितों को अधिकार नारी को समान दिलाया मनुस मेती जला के तूने संविधान को दिया बनाये मानवता की पर चम तूने पूरी ही दुनिया में लहराये मानवता की पर चम तूने समता का संदेश दिया जो पूरे विश्व जिसे अपनाय भारत रतन से कद तेरा उचा तुम तो विश्व रतन का हलाय भारत रतन से कद तेरा उचा धन धन है माता तेरी धन धन यह भारत देश जिसके गोद में खेल कूद कर दुनिया में बन गया विशेश जिसके गोद में खेल कूद कर जब तक धरती आसमान है यह और सागर में है पानी तब तक दुनिया में गूजेगी अम्बेड कर तेरी बानी तब तक दुनिया हमें गूंजेगी तेरी बानी को गीतों में धाल के दू संगीत बनाए तेरी यमर कहानी बाबा दूगा जन जन तक पहुचाए तेरी यमर कहानी बाबा शद्धास मन करू मैं यरपन बन कर मैं तेरी आवाज तूने जो संदेश दिया है गावे उसको श्रवन साज तूने जो संदेश दिया है गावे उसको श्रवन साज तूने जो संदेश दिया है